हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का electrochemistry के इस सेकंड वीडियो में। इस वीडियो में हमारा आज का सबसे पहला टॉपिक है ऑक्सीकरण विभव। दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने ये सीख लिया था कि एनोड वाला जो हिस्सा होता है उस हिस्से पर जिंक अपने इलेक्ट्रॉनों का दान करता है और खुद का ऑक्सीकरण करवाता है। और ये वाला जो हिस्सा था जिसको हमने कैथोड नाम दिया था, कैथोड जो इलेक्ट्रोड था, उस पर सी यू टू प्लस आता है और इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है, मतलब वो अपना अपचयन करवाता है। तो ऐसे ही अगर आप अलग-अलग तरह के सेल बनाते हैं तो अलग-अलग तरह के सेल में अलग-अलग तरह के इलेक्ट्रोड होते हैं। अभी यहाँ पर जिंक का इलेक्ट्रोड है, हो सकता है किसी और सेल में कोई और इलेक्ट्रोड हो, बट कॉन्सेप्ट एक ही होता है कि यहाँ पर ऑक्सीकरण होता है और यहाँ पर अपचयन होता है। तो एक इलेक्ट्रोड ऑक्सीकरण करवाने की कितनी प्रवृत्ति रखता है, अर्थात एक इलेक्ट्रोड कितना जल्दी इलेक्ट्रॉन को लूज करता है, कितना जल्दी इलेक्ट्रॉन की हानि करता है, उसकी प्रवृत्ति कितनी ज्यादा है, इसका मापन करने के लिए हमने एक भौतिक राशि बना रखी है जिसका नाम है ऑक्सीकरण विभव। पढ़िए, किसी इलेक्ट्रॉन की विलयन में इलेक्ट्रॉन देने की प्रवृत्ति ऑक्सीकरण विभव कहलाती है। तो यहाँ पर जैसे जिंक था तो जिंक की कितनी प्रवृत्ति है इलेक्ट्रॉन देने की, और अगर जिंक की जगह कोई और होगा तो उसकी किस तरह की प्रवृत्ति होगी। अगर आपको इसको कंपेयर करना हो तो जिस भौतिक राशि से आप इसका कंपैरिजन कर सकते हो उस भौतिक राशि का नाम है ऑक्सीकरण विभव। ऑक्सीकरण को इंग्लिश में बोलते हैं ऑक्सीडेशन, तो इसलिए इसका सिंबल होता है ई ऑक्स। और अगर जनरल बात करें तो यहां आपने क्या देखा था कि जिंक जो था वो ठोस था, दो इलेक्ट्रॉनों का दान कर रहा था और उस पे क्या आ रहा था टू प्लस। अगर मैं जनरल बात करूं, सामान्य रूप से लिखूं, तो मान लेते हैं एक मेटल कैपिटल एम है, वो मेटल सॉलिड है जैसे जिंक था, और वो मेटल इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है। मान लेते हैं उसने एन इलेक्ट्रॉन का त्याग किया, दो इलेक्ट्रॉन का त्याग करने से टू प्लस आता है, एन इलेक्ट्रॉन का त्याग करने से एन प्लस आएगा। तो ये मैंने जनरल अभिक्रिया लिख दी। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति का मापन जब आप करते हैं तो वो जिस भौतिक राशि के द्वारा किया जाता है वो है ऑक्सीकरण विभव। बिल्कुल उसका उल्टा क्या होगा, अपचयन विभव। ऑक्सीकरण विभव है इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति, अपचयन विभव है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति। अर्थात जैसे यहां पर आपने देखा कि सी यू टू प्लस जो है वो दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके क्या बना रहा था, कॉपर सॉलिड। सी यू टू प्लस जो है वो दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करके क्या बना रहा था, कॉपर सॉलिड। इसके लास्ट वाले वीडियो में देखा आपने। तो वैसे ही मान लीजिए एक मेटल एम है जिसके ऊपर एन प्लस है, तो वो एन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या बना रहा है, एम सॉलिड। देख लो आप, कॉपर की जगह एम हो गया, टू प्लस की जगह मान लेता हूं एन प्लस है, एन मतलब हो गया इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो जितना प्लस है उतना ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, एन प्लस है तो एन इलेक्ट्रॉन चाहिए, उससे क्या बन जाएगा, सॉलिड। तो ये जो प्रवृत्ति है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की, इसका मापन जिस भौतिक राशि से होता है उस भौतिक राशि का नाम क्या है? अपचयन विभव। किसी इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन लेने की प्रवृत्ति अपचयन विभव कहलाती है। अपचयन को इंग्लिश में बोलते हैं रिडक्शन। तो रिडक्शन के हिसाब से हम क्या यूज करते हैं? आर ई डी रेड। ठीक है, आगे पढ़िए। डैनियल सेल में जिंक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण विभव, ये जो जिंक इलेक्ट्रॉन है ये ऑक्सीकरण विभव और कॉपर इलेक्ट्रॉन अपचयन विभव प्रदर्शित करता है। मतलब इसके संदर्भ में ई ऑक्स लिखा जाएगा और इसके संदर्भ में ई रेड लिखा जाएगा, ये इसका मतलब है। अब दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ऑक्सीकरण विभव का और अपचयन विभव का सामान्य रूप से अध्ययन करते हो, सामान्य रूप से परिकलन करते हो, तो ये कहलाता है ऑक्सीकरण विभव ई ऑक्स और अपचयन विभव ई रेड। परंतु अगर आप कुछ स्टैंडर्ड कंडीशंस लगा दो, स्टैंडर्ड का मतलब एकदम मानक कंडीशन, वो मानक कंडीशंस कौन-कौन सी हैं? जैसे आप टेम्परेचर को फिक्स कर दो कि हम तो 298 केल्विन टेम्परेचर पे ऑक्सीकरण विभव और अपचयन विभव का मापन करेंगे, और जो विलयन होगा उस विलयन की मोलरता होगी 1, अर्थात उस विलयन के अंदर एक मोल होंगे एक लीटर में। फिर से अगर आप ऑक्सीकरण विभव और अपचयन विभव का मापन करते हो मानक कंडीशंस पे, मानक स्थितियों पे, स्टैंडर्ड कंडीशंस पे, जैसे तापमान रख देते हैं आप 298 केल्विन कि हम तो 298 केल्विन पे चेक करेंगे, और हम जो यहाँ पे विलयन लेंगे, जैसे यहाँ आपने ZnSO4 का विलयन लिया था, यहाँ आपने CuSO4 का विलयन लिया था, तो जो हम विलयन लेंगे वो विलयन की मोलरता होगी 1, मतलब उसके अंदर एक मोल विलय उपस्थित होगा एक लीटर विलयन में। तो ऐसे केस में जो भी ऑक्सीकरण विभव और अपचयन विभव निकल के आएगा उसको हम बोलेंगे मानक इलेक्ट्रोड विभव। तो मानक कंडीशंस पे, स्टैंडर्ड कंडीशंस पे जो भी विभव है उसका नाम है मानक ऑक्सीकरण विभव, मानक अपचयन विभव। इन दोनों के नाम के आगे क्या लग जाएगा? मानक, मानक। पढ़िए, एक अर्ध सेल में, ये भी एक अर्ध सेल है, वो भी एक अर्ध सेल है, एक अर्ध सेल में 298 केल्विन पर एक मोल पर लीटर सांद्रता के धातु विलयन में इलेक्ट्रॉन का जो भी विभव है वो कहलाता है मानक इलेक्ट्रॉन विभव। और इसके लिए जो नोटेशन है, जो इसके लिए हम निरूपण करते हैं, वो इस तरह से करते हैं। ई ऑक्स ये है ऑक्सीकरण विभव, अगर मानक ऑक्सीकरण विभव चाहिए तो वो हो जाएगा E naught ox. E red ये क्या है? अपचयन विभव, ये वाला। अगर मानक चाहिए तो ई रेड नॉट. काफी बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर ये नॉट है क्या, इसको पढ़ते हो आप एन ओ टी नॉट, तो ये नॉट है क्या? ये नॉट नहीं है, ये N A U G H T naught है।
N A U G H T, ये वो वाला नॉट है। तो E red naught, E ox naught, सिर्फ नोटेशन है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेल विभव की। मैं इसको रफ कर देता हूं। हाँ तो दोस्तों, अब हम समझते हैं सेल विभव को। देखिए, अभी तक आप इतना जान चुके हैं कि डैनियल सेल में दो तरह के इलेक्ट्रोड होते हैं, एक जिंक का इलेक्ट्रोड होता है और एक कॉपर का इलेक्ट्रोड होता है। जिंक का इलेक्ट्रोड नेगेटिव होता है, कॉपर का इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होता है। जिंक के इलेक्ट्रोड विभव को अपन ई ऑक्स कहते हैं और कॉपर के इलेक्ट्रोड विभव को अपन ई रेड कहते हैं। तो इन दोनों के विभवों का जो अंतर है, इन दोनों का मतलब ऑक्सीकरण विभव का और अपचयन विभव का जो अंतर है, उस अंतर को अपन क्या बोलते हैं, सेल विभव। तो सेल विभव की एक स्टैंडर्ड परिभाषा है, वो लिखी हुई आपके सामने कि सेल के दोनों इलेक्ट्रोडों एनोड व कैथोड, सेल के दोनों इलेक्ट्रोडों एनोड व कैथोड के विभवों के अंतर को विद्युत वाहक बल कहते हैं। विद्युत वाहक बल फिजिक्स का टॉपिक है, चैप्टर नंबर थर्ड में आप पढ़ोगे। बाकी अभी इंपॉर्टेंट इतना है कि विद्युत वाहक बल का मतलब होता है सेल का विभव। कब? जब सेल काम में नहीं आ रहा, क्योंकि जब हम सेल को काम में लेना शुरू कर देते हैं तो फिर सेल का विभव कम हो जाता है। विभव मतलब वोल्टेज। आप जानते हैं कि अगर आप बैटरी को काम में लेंगे तो उसका वोल्टेज कम हो जाएगा। तो ये स्टैंडर्ड है, मतलब जब बैटरी को आपने काम में लेना शुरू नहीं किया है तो उस समय उसके दोनों इलेक्ट्रॉनों के मध्य जो भी विभव का अंतर है वो क्या कहलाएगा, आपका सेल विभव कहलाएगा। और इस चैप्टर के लिए तो बेहद आसान है, आपको बस इन दोनों का अंतर देखना है। ऑक्सीकरण विभव है जिंक का विभव, अपचयन विभव है कॉपर का विभव, इन दोनों के विभवों का जो अंतर है वो क्या कहलाएगा, सेल विभव। तो मैं लिख देता हूं, सेल विभव का होता है ई सेल सिंबल। तो ई सेल बराबर क्या, इसमें से इसको माइनस करोगे या इसमें से इसको माइनस करोगे, ज्यादा कौन है, ज्यादा है कॉपर का विभव। इसके बारे में हम इसके पहले वाले लेक्चर में बात कर चुके हैं कि ये प्लस है और ये माइनस है, तो प्लस ज्यादा है, तो ये ज्यादा है इससे, तो आप किसको किसमें से माइनस करोगे, ई रेड, मतलब कॉपर वाले में से माइनस किया जाएगा जिंक वाले को, माइनस ई ऑक्स। तो दोनों जो विभव है उनका अंतर क्या कहलाता है, सेल विभव। इसे मैंने शॉर्ट में लिख दिया कि यह अपचयन व ऑक्सीकरण विभव का अंतर होता है। और इन्हीं को अगर मानक परिस्थितियों में देखोगे तो मानक परिस्थितियों में क्या कहलाएगा, ये मानक सेल विभव। मतलब आपको ई रेड को भी मानक स्थितियों पर 298 केल्विन और 1 मोल पर लीटर पे कैलकुलेट करना है, ई ऑक्स को भी मानक पे करना है, ई नॉट ऑक्स। तो ई सेल भी फिर क्या आएगा, मानक आएगा। मानक का मतलब कुछ नहीं है, मानक का मतलब होता है ये कंडीशंस, 298 केल्विन टेम्परेचर और 1 मोल पर लीटर सांद्रता, ठीक।
अब मोटी मोटी बात मैं याद कर देता हूं। इलेक्ट्रॉन को त्यागने की प्रवृत्ति ऑक्सीकरण विभव यहां पर जिंक की थी। इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने की प्रवृत्ति अपचयन विभव यहां पे कॉपर की थी। ऑक्सीकरण विभव, अपचयन विभव, ये दो तरह के विभव आधे आधे सेल के थे। लेफ्ट वाला सेल जो आधा सेल है ऑक्सीकरण अर्ध सेल, उसका विभव था ऑक्सीकरण विभव। जो इधर वाला सेल था आधा अपचयन अर्ध सेल, उसका विभव था अपचयन विभव। अपचयन विभव और ऑक्सीकरण विभव का जो अंतर है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कहलाता है ई सेल, बोले तो सेल विभव। तो सेल विभव क्या हो गया आपके अपचयन विभव और ऑक्सीकरण विभव का अंतर। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। ई सेल के तीन मान आ सकते हैं। ई सेल का मान आ सकता है जीरो, ई सेल का मान आ सकता है धनात्मक, ई सेल का मान आ सकता है ऋणात्मक। जीरो आना, प्लस आना और माइनस आया, इसके क्या क्या मायने होते हैं सुनिए। जीरो आने का मतलब यह है कि यहां का विभव और यहां का विभव बराबर है। जितनी इलेक्ट्रॉन, जितना जिंक का विभव है और जितना कॉपर का विभव है आपस में बराबर है, दोनों का विभव बराबर है तो विभवांतर शून्य होगा। और जब तक विभवांतर नहीं होता है विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। पूरी तरह से फिजिक्स का टॉपिक है, बस मोटी मोटी बात याद रखो कि अगर विभवांतर शून्य है तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। दो बिंदुओं के मध्य अगर आप विभव का अंतर करते हो तो ही विद्युत धारा प्रवाहित होती है। E बराबर जीरो आ रहा है, मतलब जितना ये वाला विभव है उतना ये वाला विभव है, अर्थात विभवांतर शून्य है, कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी और इसको हम साम्य अवस्था कहते हैं। ये साम्य अवस्था है और इस समय कोई धारा नहीं है, आई जो है वो शून्य है इस समय, कोई विद्युत धारा सेल में से प्रवाहित नहीं हो रही है। ई सेल के प्लस आने का मतलब क्या है? ई सेल दो लोगों का माइनस है, ई रेड का और ई ऑक्स का, अपचयन विभव का और ऑक्सीकरण विभव का। अर्थात अगर ये चीज प्लस आ रही है इसका मतलब अपचयन विभव ज्यादा है, अपचयन विभव ज्यादा है इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो कहां से कहां जा रहे हैं, जिंक से कॉपर की तरफ जा रहे हैं। अगर इलेक्ट्रॉन जिंक से कॉपर की तरफ जा रहे हैं इसका मतलब सेल में से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। तो ये हो गया आपका सेल डिस्चार्ज हो रहा है, सेल जो है आपका वो डिस्चार्ज हो रहा है, उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। आगे अगर ई सेल ऋणात्मक आता है, ऋणात्मक का मतलब ये वाली वैल्यू कम है और ये वाली वैल्यू ज्यादा है। आप सोचो ना, अगर टू में से थ्री को माइनस करोगे तो ये तो माइनस का वन आएगा, मतलब ये वैल्यू बड़ी है तभी तो माइनस आएगा। तो ई ऑक्स ज्यादा है किससे, ई रेड से। इसका मतलब यह है कि ई ऑक्स ज्यादा है ई रेड से, मतलब उल्टा हो रहा है, इलेक्ट्रॉन उधर से उधर नहीं आ रहे, इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहे हैं। और ऐसा अपने आप तो हो नहीं सकता, ऐसा तब होता है जब हम सेल को चार्ज करते हैं, मतलब ये अभिक्रिया हो गई चार्जिंग की।
ठीक बात है। देखो अभिक्रियाएं उल्टी तब होती है जब हम अभी उसको सेल को चार्ज करते हैं। अगर आप सेल को चार्ज कर रहे हो तो चार्जिंग की अभिक्रियाएं डिस्चार्ज की अभिक्रिया से उल्टी होती है, और जब हम चार्जिंग कर रहे होंगे तो ई ऑक्स ज्यादा होगा ई रेड से, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो कहां से कहां जाएंगे, कॉपर से जिंक की तरफ। देखो इलेक्ट्रॉन उस तरफ भागता है जिस तरफ विभव ज्यादा है। इस बार विभव कहां ज्यादा है, ई ऑक्स पे, क्योंकि वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव। तो अगर इस जगह विभव ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन फिर इधर से इधर जाएगा, और इलेक्ट्रॉन का इधर से इधर जाना मतलब सेल में अभिक्रिया उल्टी हो रही है। अभिक्रिया उल्टी होने का मतलब हम सेल को चार्ज कर रहे हैं, समझे। तो एग्जाम में अगर आपसे पूछें कि ई सेल शून्य है, क्या मतलब, साम्यावस्था, इलेक्ट्रॉन प्रवाहित नहीं हो रहे हैं, विद्युत धारा नहीं मिल रही है। प्लस का मतलब क्या है, हम सेल को डिस्चार्ज कर रहे हैं, सेल काम में आ रहा है, विद्युत धारा ले रहे हैं हम सेल से। और अगर ऋणात्मक है इसका मतलब अभिक्रियाएं उल्टी हो रही है, अर्थात वहां पे सेल की क्या हो रही है, चार्जिंग हो रही है। ठीक है, तो ये मैंने आपको क्लियर किया ऑक्सीकरण विभव क्या होता है, अपचयन विभव क्या होता है, मानक का मतलब आपको समझाया, सेल विभव आपको समझाया। अब इसके बाद जो आपको इस टॉपिक के बाद जब मैं इसको साफ करके नया टॉपिक पढ़ाऊंगा तो दिमाग में एक बात फिक्स रखना कि ई सेल जो है, जो सेल विभव है, वो दो लोगों का अंतर है। किन किन लोगों का अंतर है, अपचयन विभव का और ऑक्सीकरण विभव का। अपचयन विभव इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति जैसे कॉपर की, ऑक्सीकरण विभव इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति जैसे जिंक की। इस बात को याद रखना। और इसको लेके अब मैं आपको अगला टॉपिक पढ़ा रहा हूं जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों आगे का टॉपिक, सेल विभव, अपचयन विभव और ऑक्सीकरण विभव का अंतर होता है। बिल्कुल सही बात है। अगर आपको सेल विभव निकालना है तो आपको अपचयन विभव में से माइनस करना पड़ेगा किसको, ऑक्सीकरण विभव को। एवं इस अंतर से हम अपचयन और ऑक्सीकरण विभव का पृथक मान नहीं बता सकते। ये बात बिल्कुल सही है। जैसे मान लो मैंने आपको ई सेल लिख के दिया कि ई सेल थर्टी है, ई सेल की जो वैल्यू है वो मैंने आपको लिख के दी कि ई सेल की वैल्यू तीस है। अब मुझे बताइए कि अकेला ई रेड कितना है और अकेला ई ऑक्स कितना है, तो आप नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि ये दो संख्याओं का अंतर है। अब ये संख्याएं ऐसी भी हो सकती हैं कि ई रेड साठ हो और ये तीस हो, तो साठ माइनस तीस, तीस आ रहा हो। ये भी हो सकता है कि ये सत्तर हो और ये चालीस हो, तो भी अंतर कितना आएगा, तीस आएगा। ये भी हो सकता है कि ये सौ और ये सत्तर हो, तो भी अंतर कितना आएगा, तीस आएगा। ये भी हो सकता है कि ये चालीस हो और ये दस हो, तो भी अंतर कितना आएगा, तीस आएगा। ऐसे अगर आप चाहो तो बहुत सारे पेयर बना सकते हो, क्योंकि दो संख्याओं का अंतर मैं आपको लिख के दे दूं और उससे एग्जैक्टली ये पूछूं कि संख्याएं बताओ, तो ये अधूरा क्वेश्चन है और इसके बहुत सारे आंसर हो सकते हैं। जैसे तीस अगर अंतर आ रहा है तो वो संख्याएं साठ और तीस भी हो सकती हैं, सत्तर चालीस भी हो सकती हैं, सौ सत्तर भी हो सकती हैं, चालीस दस भी हो सकती हैं, और भी बहुत सारी आप बना सकते हो। तो मतलब केवल केवल ईसीएल के पता होने से, केवल केवल ई सेल के पता होने से हम ई रेड और ई ऑक्स को अलग-अलग पता नहीं लगा सकते। ये दिक्कत है, ये प्रॉब्लम है। अब हाँ, अगर मैं आपको ऐसा बोलूं कि ई सेल का मान तीस आ रहा है और मैं आपको पहले से बता दूं कि ई ऑक्स जीरो है, अब बताओ ई रेड कितना है, तो वो आप कर सकते हो क्योंकि ई सेल बराबर होता है E red minus E ox. आपने लिख के दे दिया कि ई सेल 30 है और ई ऑक्स 0 है, तो अब मैं बोल सकता हूं कि ई रेड का मान कितना है, 30 है प्लस का। अगर मैं आपको ऐसे लिख के दूं कि ई सेल का मान 45 है और ई रेड का मान 0 है, अब बताओ ई ऑक्स कितना है, तो आप बता सकते हो कि ई सेल बराबर E red minus E ox. हमने बता दिया कि ई सेल 45 है, ई रेड जो है उसका मान 0 है, तो ई ऑक्स कितना हुआ, ई एक्स हुआ माइनस का 45। मतलब इन तीनों में से कोई दो चीज का पता होना जरूरी है। अभी हमारे पास सिर्फ क्या पता है, ई सेल पता है, तो हम ई रेड और ई ऑक्स को अलग-अलग नहीं निकाल सकते। अगर इन तीनों में से आपको दो चीजें पता हो, अगर इन तीनों में से आपको दो चीजें पता हो तो फिर आप बचे हुए एक को आसानी से निकाल सकते हो। तो ये समस्या है। I hope आपके प्रॉब्लम क्लियर हुई हो कि ई सेल जो है वो दो संख्याओं का अंतर है और उससे हम अलग-अलग ई रेड और अलग-अलग ई ऑक्स नहीं निकाल सकते। जो गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है ना बीच में, आपने देखा था ना जिंक और कॉपर के बीच में गैल्वेनोमीटर लगा था, वो गैल्वेनोमीटर आपको ई सेल बताएगा, वो आपको ई रेड और ई ऑक्स इंडिविजुअली नहीं बता सकता। ये समस्या है। इस समस्या के निवारण हेतु हम मानक Hydrogen Electrode का प्रयोग करते हैं। अभी मैंने आपको क्या बोला, अगर आपको ई सेल पता है और ये पता है कि ई ऑक्स जीरो है तो आप ई रेड निकाल सकते हो। अगर आपको ई सेल पता है और ये पता है कि ई रेड जीरो है तो आप ई ऑक्स निकाल सकते हो। बिल्कुल वैसा ही होता है मानक Hydrogen Electrode के द्वारा। अब कैसे वो अपन समझते हैं, पर पहले आपको समझ में आना चाहिए कि प्रॉब्लम क्लियर है। प्रॉब्लम यह है कि हम अंतर निकाल पा रहे हैं, इंडिविजुअल पृथक पृथक मान नहीं निकाल पा रहे हैं। उसके लिए हमने किसको बनाया है, मानक Hydrogen Electrode को। देखिए, मानक Hydrogen Electrode को इंग्लिश में बोलते हैं standard hydrogen electrode. Standard का एस, हाइड्रोजन का एच, इलेक्ट्रोड का ई, शॉर्ट में इसको बोलते हैं she, S H E. Standard hydrogen electrode कार्यविधि बाद में समझेंगे, पहले तो इलेक्ट्रोड को समझते हैं। Standard hydrogen electrode hydrogen का इलेक्ट्रोड है। अब दोस्तों किसी का भी इलेक्ट्रोड कैसे बनाते हैं, किसी का भी इलेक्ट्रोड बनाने के लिए आप उसकी छड़ को उसके विलयन में डाल देते हो। ये मैंने आपको पहले वाले लेक्चर में सिखाया था। तो किसी का भी इलेक्ट्रोड बनाना है तो उसकी छड़ को उसके विलयन में डाल दीजिए। इस बार हमें किसका इलेक्ट्रोड बनाना है, इस बार हमें इलेक्ट्रोड बनाना है हाइड्रोजन का। तो हाइड्रोजन की छड़ को लेंगे और हाइड्रोजन के विलयन में डाल देंगे। तो हाइड्रोजन का विलयन चलो हम हाइड्रोजन का विलयन ले आएँगे। हाइड्रोजन का विलयन हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl में ले आया, पर हाइड्रोजन की रॉड कहाँ से लाओगे? क्योंकि हाइड्रोजन की रॉड तो होती ही नहीं है। तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड बनाना है तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड बनाना है तो उसकी छड़ को उसके विलयन में डालना पड़ेगा। हाइड्रोजन का विलयन तो मैं ले आया, पर मेरे पास उसकी कोई रॉड नहीं है, क्योंकि मार्केट में हाइड्रोजन की कोई रॉड मिलती नहीं है, वो गैस होता है। तो इसके लिए हम तरीका क्या अपनाते हैं, इसके लिए हम एक प्लेटिनम की छड़ लेते हैं और उसके आगे प्लेटिनम की एक जाली बना देते हैं इस तरह से। तो ये प्लेटिनम का तार है। अब प्लेटिनम एक ऐसी धातु होती है जो कि अक्रिय है, वो किसी से अभिक्रिया नहीं करती, तो इसलिए हमें कोई दिक्कत भी नहीं है। अब हम क्या करते हैं, इस प्लेटिनम के तार के साथ साथ इस तरह से एक कांच की नली रख देते हैं, उल्टी टेस्ट ट्यूब मान लो, और यहाँ से प्रवाहित करते हैं हाइड्रोजन गैस। तो एक तरह से देखा जाए तो ये बहुत ही सुंदर जुगाड़ है, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोजन को अभिक्रिया करने के लिए एक रॉड चाहिए थी, एक छड़ चाहिए थी। अब हाइड्रोजन की छड़ तो हम बना नहीं सकते, तो हमने प्लेटिनम की छड़ ले ली, प्लेटिनम का तार ले लिया और उस पर हमने हाइड्रोजन गैस प्रवाहित कर दी। हाइड्रोजन गैस को अभिक्रिया करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मिल गया। वो प्लेटफॉर्म क्या है? ये है प्लेटिनम की जाली। अब प्लेटिनम क्योंकि अक्रिय है इसलिए वो अभिक्रिया नहीं करेगी, और सिर्फ अभिक्रिया कौन करेगा? हाइड्रोजन। तो एक तरह से ये किसकी भांति व्यवहार करेगा? हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉड की भांति व्यवहार करेगा। आगे देखिए, अब इसके आगे मानक वर्ड लगा हुआ है। मानक इसको हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम हाइड्रोजन गैस प्रवाहित करते हैं मानक कंडीशंस पे, जैसे कि 298 केल्विन तापमान पे और एक बार दाब पर। और ये जो HCl विलयन हमने लिया है, ये HCl विलयन होता है वन मोलर, अर्थात वन मोल पर लीटर। तो अब ये जो इलेक्ट्रॉड है, ये इलेक्ट्रॉड बनके तैयार हो गया, और ये इलेक्ट्रॉड आपका है standard hydrogen electrode, बोले तो शी. इसके बारे में दो खास बातें मैं आपको बताना चाहूँगा जो आपको हमेशा याद रखनी है। पहली खास बात कि इसका जो वोल्टेज है, इसका जो वोल्टता है, इसका जो विभव है, वो हमने कितना मान रखा है? जीरो वोल्ट मान रखा है। तो इसका जो विभव होता है, अगर ये कहीं भी जाके लगेगा तो इसका विभव हमने कितना मान रखा है? Zero volt. दूसरी बात, ये कैथोड की तरह भी कार्य कर सकता है और ये एनोड की तरह भी कार्य कर सकता है। मतलब आप चाहो तो इसकी, इसको जिंक की जगह लगा सकते हो और आप चाहो तो इसको कॉपर की जगह लगा सकते हो। ऐसा कैसे? देखिए, अगर ये कैथोड की भांति व्यवहार करता है तो इसको इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने होंगे, और अगर ये एनोड की भांति व्यवहार करता है तो इसको इलेक्ट्रॉन दान करने होंगे। ये दोनों कर सकता है। कैसे? देखिए, कैथोड एनोड दोनों की भांति कार्य कर सकता है। कैथोड में इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना होगा तो ये जो H plus है, जो विलयन में H plus दिख रहा होगा आपको, HCl है तो H plus भी है, Cl minus भी है, तो ये H plus जाएगा, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और क्या बना लेगा? H बना लेगा। ऐसे अगर दो H plus जाएँगे तो दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेंगे और दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने से क्या बन जाएगा? H2 बन जाएगा। तो जो आपका Hydrogen Electrode है ये कैथोड की भांति कार्य कर सकता है। जैसे कॉपर टू प्लस गया था ना, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए थे, क्या बनाया था कॉपर, वैसे हमारे दो H plus चल जाएंगे विलयन में से और किसको ग्रहण कर लेंगे? दो इलेक्ट्रॉन को, और क्या बना लेंगे? H2। तो ये कार्य हो गया इसका कैथोड की भांति। अब एनोड की भांति, एनोड पे क्या हो रहा था? एनोड पे आपका जिंक जो है वो दो इलेक्ट्रॉनों का दान कर रहा था, तो यहां भी हो जाएगा हमारा एनोड की भांति कैसे कार्य होगा? जो H2 है, ये जो H2 gas है, ये दो इलेक्ट्रॉनों का दान कर देगी, बन जाएगा two H plus plus two electron. इसकी उल्टी अभिक्रिया। तो अगर आप चाहो तो ये विलयन से आकर के H2 बना सकती है, और अगर आप चाहो तो ये H2 से H plus बना के विलयन में जा सकती है। मतलब ये कैथोड की भांति भी कार्य कर सकती है और ये एनोड की भांति भी कार्य कर सकती है। तो, तो हो गया हमारा काम। कैसे हुआ देखो, जिंक और कॉपर का अंतर होता है सेल विभव, जो गैल्वेनोमीटर बताता है। जिंक और कॉपर के अंतर से जो गैल्वेनोमीटर बता रहा था, हम ये नहीं पता लगा पा रहे थे कि अकेले जिंक का कितना है और अकेले कॉपर का कितना है। इस बार हमने गेम खेला। वो गेम क्या है? हमने एक बार जिंक को हटाया और उसकी जगह लगा लिया हमारा एस एच ई, बोले तो standard hydrogen electrode, मानक Hydrogen Electrode. तो यहां पे जिंक हट गया और इसकी जगह हमारा आ गया एस एच ई। अब ये कॉपर है, ये एस एच ई है। कॉपर के सामने एस एच ई किसकी भांति व्यवहार करेगा? ये व्यवहार करेगा एनोड की भांति। ये वाली अभिक्रिया होगी और अभिक्रिया होने से सेल बन जाएगा। इस सेल का जो विभव है वो कहां पे आएगा? गैल्वेनोमीटर पे। अब गैल्वेनोमीटर जो है वो बताता है इन दोनों का अंतर। तो ई सेल जो है वो इन दोनों का अंतर होगा। इन दोनों के अंतर में ये तो शून्य है, क्योंकि हमने एस एच ई का कितना मान रखा है? शून्य मान रखा है। तो इन दोनों के अंतर में ये शून्य है। तो जो वैल्यू आ रही है गैल्वेनोमीटर की वो सिर्फ किसकी आ रही है? कॉपर की आ रही है। इस तरह से हमने पता लगा लिया कॉपर का। अब देखो, जिंक और कॉपर साथ साथ थे, हमने कॉपर को हटाया और उसकी जगह लगा दिया किसको? एस एच ई को, क्योंकि जिंक के सामने एक ऐसा बंदा चाहिए जिसका अपचयन हो सके, और हमारे एस एच ई का अपचयन भी हो सकता है और उसका उपचयन भी हो सकता है, वो दोनों कर सकता है, ऑक्सीकरण भी कर सकता है और अपचयन भी कर सकता है। तो हमने जिंक के सामने किसको लगा दिया? एस एच ई को। अब जो अंतर है वो अंतर इन दोनों का आएगा। इन दोनों में एस एच ई का कितना है? शून्य है। तो वो वैल्यू सिर्फ किसकी आ जाएगी आपके पास? जिंक की आ जाएगी। मोटी मोटी बात, जिंक और कॉपर में से जिंक को हटा करके अगर आप एस एच ई को लगाओगे तो कॉपर का मान निकल जाएगा, और कॉपर को हटाकर अगर आप एस एच ई को लगाओगे तो जिंक का मान निकल जाएगा। क्योंकि मैंने बताया था आपको कि अगर आपको पता हो कि ई सेल जो है वो क्या है, और आपको पता हो कि ई ऑक्स और ई रेड में से कोई एक कितना है, तो कोई एक में एस एच ई आ गया और एस एच ई का कितना होता है? शून्य। तो आप एग्जैक्टली आप किसका निकाल सकते हो, या तो कैथोड का या फिर एनोड का। अगर समझने में गड़बड़ रही हो तो अभी दूर हो जाएगी जब मैं आपको लिखवाऊंगा S H E as a cathode और S H E as a anode. मैं थोड़ा थोड़ा ब्रीफ दिया आपको कि कैसे ये काम करेगा। तो अभी मोटी मोटी बात दो याद रखो। पहला तो कि जो आपका एसएचई है वो उसका विभव कितना होता है, शून्य होता है, और वो कैथोड की तरह भी कार्य कर सकता है। कैथोड की तरह करेगा तो ये अभिक्रिया होगी, और एनोड की तरह भी कार्य कर सकता है, एनोड की तरह करेगा तो ये अभिक्रिया होगी। अब हम देखते हैं आगे। हाँ तो दोस्तों, एसएचई एनोड के रूप में यहां पर मैंने क्या किया, देखो इस जगह पे पहले आप जिंक को देखते थे, मैंने जिंक को हटा दिया और उसकी जगह क्या लगा दिया, एसएचई लगा दिया, standard hydrogen electrode. और ये परिभाषा में समझाना भूल गया था तो वो देख लीजिए। एक कांच की नली में प्लेटिनम तार सील करके उसके एक सिरे पर सूक्ष्म विभाजित प्लेटिनम से लेपित पन्नी सील कर देते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये प्लेटिनम का वो तार है जिसपे यहाँ पे एक पन्नी लगी हुई है प्लेटिनम की, जो सूक्ष्म विभाजित प्लेटिनम के पाउडर से भरी हुई है, मिला जुला करके ये एक प्लेटफॉर्म है रिएक्शन करने के लिए। इसे एक बीकर रखा होता है, ये देख लो आप बीकर, जिसमें जलीय HCl का एक मोलर सांद्रता वाला विलयन भरा होता है। तो इसके अंदर क्या रखा हुआ है, एक मोलर सांद्रता का विलयन। आगे 298 केल्विन पर और एक बार दाब पर इसमें हम लगातार क्या प्रवाहित कर रहे हैं, हाइड्रोजन गैस। तो ये वो लैंग्वेज थी। अब तो यहाँ पे जो आपका SHE है वो किसकी भांति व्यवहार कर रहा है, एनोड की भांति। तो इधर कौन सी अभिक्रिया होगी, देखिए इधर अभिक्रिया होगी कि H2 दो इलेक्ट्रॉनों का दान करेगा, गैस से कन्वर्ट होगा एक्वस में, जैसे जिंक करता था। ये दो इलेक्ट्रॉन यहां से होते हुए जाएंगे और कॉपर सल्फेट में से Cu2 plus जाएगा, यह एनोड की अभिक्रिया हो गई। कैथोड की अभिक्रिया में Cu2 plus जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन जो यहां से आए उनको ग्रहण करेगा और क्या बनाएगा, कॉपर बनाएगा। सही है, यह अभिक्रिया होगी। जो गैल्वेनोमीटर है वो आपको देगा ई सेल, बोले तो सेल विभव, जो अंतर होगा कैथोड का और एनोड का। कैथोड जो है वो किसका बना हुआ है, कॉपर का बना हुआ है, ये वाला। तो ई कैथोड जो है वो तो कॉपर का हो गया। ई एनोड जो है वो SHE का है, शी. SHE का कितना होता है, हमने पढ़ा है कि SHE का जो विभव होता है वो कितना मानते हैं अपन, जीरो। तो SHE का जो विभव है वो विभव कितना हो गया, जीरो हो गया। तो सिर्फ जो सेल का विभव है वो किसके बराबर आ गया, अपचयन विभव के। यही बात मैं आपसे कर रहा था कि अब जो ई सेल है वो किसके बराबर होगा, ई अपचयन के। तो हम लोग अपचयन विभव नहीं निकाल पा रहे थे क्योंकि वहां पर जिंक था। अब हमने क्या लगा दिया, SHE, SHE का जीरो हो गया। अब अगर इसका जीरो है, इसका पता नहीं है और ये इन दोनों का अंतर है, तो, तो ये एग्जैक्टली इसके बराबर होगा ना, क्योंकि ये जीरो है। समझ रहे हो, वही चीज सामने आ गई। मतलब हमने SHE की हेल्प से वो जिंक वाली प्रॉब्लम खत्म कर दी। तो SHE anode के रूप में जब लगेगा तो क्या निकल के आ जाएगा, अपचयन विभव निकल के आ जाएगा। अब SHE को कैथोड के रूप में देखते हैं। देखिए अभी आपके सामने है SHE cathode के रूप में। देखिए तो यहां पर जो SHE है, ये SHE हमने कहां लगा रखा है, कैथोड की जगह लगा रखा है।
तो कैथोड की जगह लगा रखा है तो सामने कौन है? सामने जिंक है। जिंक का जो व्यवहार है वो वैसा ही है कि जिंक दो इलेक्ट्रॉनों का दान करेगा, जैसा हमने इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा है। दो इलेक्ट्रॉन का दान करके अपना क्या करवाएगा? ऑक्सीकरण। वो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से घूमते हुए यहाँ पहुँचेंगे। अब हाइड्रोजन, मैंने बताया था एसएचई दोनों तरह से काम कर सकता है। तो एसएचई के अंदर जो यहाँ पर H plus है, जैसे कॉपर का टू प्लस आता था ना, वैसे अब H plus आएगा और ये H plus आएगा, एक H plus एक ही इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है। यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन आए तोहफे में, तो दो H plus आएगा, दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और बनेगा H2, और ये H2 gas यहाँ से बाहर निकल जाएगी। तो जैसे Cu two plus आता था, दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता था और यहाँ पे चिपक जाता था, वैसे ही अब H plus आएगा, दो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा और H2 बना के यहाँ से उड़ जाएगा। यही तो है standard hydrogen electrode का कार्य। किसके रूप में? कैथोड के रूप में। अब अगर यहाँ पे आप लिखोगे ई सेल, तो ई सेल होता है दोनों का डिफरेंस, इसका और इसका। तो ई सेल होगा E cathode minus E anode. Cathode बोले तो आप इसको लिख सकते हो आर ई डी रेड चाहो तो, और इसको लिख सकते हो ऑक्स, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ई सेल बराबर ई कैथोड, कैथोड को हिंदी में भी कैथोड ही लिखते हैं, तो टेंशन मत पालना। कैथोड के लिए कौन है? एस एच ई, इसको ऐसे लिख सकते हैं ई ऑफ एस एच ई। ध्यान देना, पहले मैंने एनोड की जगह लिखा था, क्योंकि एनोड की जगह कौन था? एस एच ई था। ये तो कमाल बात है इस बंदे की। माइनस में एनोड, ई एनोड ऐसे कैसा। हम जानते हैं कि ई एस एच ई कितना होता है? शून्य होता है, इसको शून्य मान रखा है अपन ने। तो फिर ई सेल कितना आ गया? ये तो शून्य हो गया, शून्य माइनस में ई एनोड, तो ई एनोड कितना आ गया? माइनस का ई सेल। देखा आपने जादू, एस एच ई की हेल्प से हम लोगों ने ई एनोड, जिसको हम ई ऑक्स भी बोलते हैं, वो निकाल लिया अलग से, और ई अपचयन जिसको हम ई रेड बोलते हैं वो भी निकाल लिया। जबकि अगर जब जिंक और कॉपर साथ साथ थे, जिंक और कॉपर साथ साथ थे, तो हम ऐसा नहीं कर पा रहे। ये होता है दोस्तों रोल एस एच ई का। तो मैं आपको बस एक बार शॉर्ट में लास्ट में वापस समझा देना चाहता हूं, ताकि मैं अपनी तरफ से निश्चिंत हो जाऊं कि मैंने आपको सिखा दिया है। जिंक और कॉपर साथ साथ थे, इन दोनों का अंतर हमको देता था गैल्वेनोमीटर, तो हम पता नहीं लगा पाते थे कि ये अकेले अकेले कितने हैं। तो हमने क्या किया, एक ऐसे बंदे को ढूंढा जो दोनों के साथ में जुड़ सकता है, और दोनों के साथ में जुड़ने वाला बंदा था एस एच ई, और मान कितना माना उसका? शून्य। तो पहले हमने कॉपर के सामने जिंक को रखा और इस जिंक को हटा के इसकी जगह एस एच ई रख दिया। तो जैसे हमने जिंक की जगह शी को रखा, शी और कॉपर का जो कॉम्बिनेशन था उसका जो भी मान आया वो मान इन दोनों का अंतर था, इसका जीरो था तो वो मान किसका हो गया? कॉपर का हो गया, और कॉपर का मान हमने निकाल लिया। फिर हमने क्या किया, कॉपर और जिंक में से कॉपर को हटा दिया और उसकी जगह एस एच ई को रख दिया, ये वाला। तो अब जो भी मान निकल के आया वो मान किसका था? इसका था, इसका मतलब जिंक का था, क्योंकि एस एच ई का कितना होता है? शून्य होता है।
I hope आपके ये कॉन्सेप्ट अच्छे समझ में आया है। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी दोस्तों, एग्जाम में आ जाता है कि मानक Hydrogen Electrode क्या है, इसकी क्रियाविधि समझाइए, तो आपको ये पूरा करके आना पड़ेगा। मानक Hydrogen Electrode एनोड के रूप में ये भी करना पड़ेगा, कैथोड के रूप में ये भी करना पड़ेगा। आने वाले वीडियो में हम लोग नेर्न्स्ट समीकरण को व्युत्पन्न करेंगे। So guys, thanks for watching. Please subscribe the channel and press the bell icon for daily notifications. Thank you.